प्रभात बच्चों, आज मैं आपको पाठ आठ विशेषण पढ़ाने जा रही हूँ। विशेषण क्या होता है बच्चों? किसी को पता है? नहीं पता। चलो मैं इसकी परिभाषा बताती हूँ कि विशेषण क्या होता है। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं और गुण बताते हैं, उसे क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। उदाहरण से आप देखिए, पिकनिक, फूल, पक्षी, पक्षियों की जितनी भी आवाजें होती हैं, वृक्ष, ये क्या होते हैं? संज्ञा कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? संज्ञा। अब जैसे फूल है तो फूल की क्या विशेषता होती है? रंग बिरंगे फूल होते हैं, ठीक है। पक्षियों की आवाज कैसी होती है? मीठी होती है। तो मीठी क्या हो गया? विशेषण हो गया। वृक्ष कैसे होते हैं? हरे भरे होते हैं। तो हरे भरे क्या है? ये विशेषण हो गया। जैसे खट्टा, मीठा, कड़वा, ठीक है, सुंदर, हरी, सूखा, ये सब क्या है? ये सब क्या है? विशेषता है। किसी भी संज्ञा की विशेषता को बता रहे हैं तो ये हमारा क्या कहलाएगा? विशेषण कहलाएगा। अब आते हैं कि विशेष्य किसे कहते हैं? कि वे संज्ञा या सर्वनाम शब्द जिनकी विशेषता बताई जाती है, जिनके बारे में हम बताते हैं, विशेषता को प्रकट करते हैं, उसे क्या कहेंगे? विशेष्य। अब देखो यहाँ आप उदाहरण देखो, रंग बिरंगी तितली। तो हम किसके बारे में बता रहे हैं? रंग बिरंगी किसको बता रहे हैं? तितली को बता रहे हैं। तो तितली जो शब्द है हमारा वो क्या कहलाएगा? विशेष्य कहलाएगा। क्या कहलाएगा? विशेष्य। और इसकी विशेषता क्या हो गई? रंग बिरंगी। ऐसे ही आप देखिए, वीर बालक, बालक कैसा है? वीर है। तो वीर क्या हो गया? हमारा विशेषण हो गया। और हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? बालक के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो हमारा क्या कहलाएगा? विशेष्य। अब बताएं, अब देखो बच्चों कि विशेषण के भेद कितने होते हैं। विशेषण चार प्रकार के होते हैं: गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और चौथा होता है हमारा सार्वनामिक संकेतवाचक विशेषण। अब आता है कि गुणवाचक विशेषण क्या होता है। वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के गुण, दोष, आकार, रंग, रूप और अवस्था आदि को बताते हैं, उसे हम क्या कहेंगे? गुणवाचक विशेषण। उदाहरण देखो कि बीमार युवक आराम कर रहा है। कैसा युवक आराम कर रहा है? बीमार है वो, इसलिए आराम कर रहा है। उसकी विशेषता क्या हुई? उसका गुण क्या हुआ? बीमार। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? बीमार हमारा गुणवाचक विशेषण है। वह एक वीर सिपाही है। वीर क्या है? सिपाही की विशेषता है, सिपाही का गुण है।
तो यहाँ पर हमारा वीर जो है गुणवाचक विशेषण कहलाएगा। ऐसे ही और भी बहुत सारे शब्द होते हैं जो गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। सुंदर, गुलाबी, ऊँचा, गोल, मोटा, काला, कायर, बहादुर, परिश्रमी, कामचोर। अब देखो संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संख्या या गिनती को बताते हैं, वे क्या कहलाते हैं? संख्यावाचक विशेषण। अब देखो यहाँ पर उदाहरण, छत की मुंडेर पर चार कबूतर बैठे हैं। यहाँ कितने कबूतर हैं? चार, हमको गिन सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा है चार। चार जो है हमारी संख्या को बता रहा है। कुछ पुस्तकें मेज पे रखी हैं, जो पुस्तकें हैं उनको हम गिन सकते हैं। तो कुछ क्या है हमारा संख्यावाचक विशेषण। यहाँ देखिए, कुछ कपड़े, दो आदमी, कई गमले, दस से पाँच पक्षी। तो यहाँ पे कुछ, दो, कई, दस, पाँच, ये सब क्या है? संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं, क्योंकि इनको हम इनको क्या कर सकते हैं? गिन सकते हैं, ये निश्चित है। और जिन प्राणियों या वस्तुओं को हम गिन सकते हैं वे सभी क्या कहलाते हैं? संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। अब आता है हमारा तीसरे नंबर पे परिमाणवाचक विशेषण। परिमाणवाचक विशेषण में क्या होता है? जब किसी भी वस्तु की मापतोल की जाती है तो वहां पर कौन सा विशेषण होता है? परिमाणवाचक विशेषण होता है। उदाहरण देखिए, मुझे दो लीटर दूध दे दो, तो दो लीटर क्या है? हम उसको माप रहे हैं ना, तो यहाँ पर हमारा जो दो लीटर है वो क्या कहलाएगा? परिमाणवाचक। मुझे चार किलो आटा दे दो, चार किलो क्या है? हम उसको क्या कर रहे हैं? तोल रहे हैं, माप तोल हो रही है, तो यहाँ पर जो चार किलो दो लीटर ये हमारा परिमाणवाचक विशेषण कहलाएगा। अब देखो यहाँ पे थोड़ा पानी लीटर में तोल सकते हो ना इसे, दो किलोमीटर रास्ता, तीन लीटर तेल, एक किलो घी, थोड़ी चीनी, सारा गेहूं, थोड़ा दो किलोमीटर, तीन लीटर, एक किलो, थोड़ी, ये सब क्या कहलाते हैं? ये किसमें आ जाएँगे आपके परिमाणवाचक विशेषण में। वे संज्ञा या सर्वनाम शब्द जो गिने नहीं जा सकते, जिनका मापतोल किया जा सकता है, वे परिमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं। संख्यावाचक में तो क्या था हमारा, हम जिनको हम गिन सकते हैं, ठीक है, और जो परिमाणवाचक है उसमें मापतोल की जाती है। अंतर समझ में आ गया ना आप दोनों का। अब है हमारा चौथा सार्वनामिक संकेतवाचक विशेषण। जब सर्वनाम शब्द को संज्ञा की विशेषता बताने के लिए प्रयोग किया जाता है तो वह सार्वनामिक अथवा संकेतवाचक विशेषण कहलाता है। जैसे देखो कि वे फूल सुंदर हैं, फूल हमारे यहाँ पर हो गई संज्ञा।
ठीक है? और जो वे है, वो क्या कहलाएगा? विशेषण। क्योंकि हम क्या करें, इशारा करके बता रहे हैं कि वे फूल सुंदर है, वे तो वो हमारा यहाँ पर कौन सा विशेषण हुआ? संकेतवाचक विशेषण भी बोल सकते हैं और सार्वनामिक विशेषण भी कह सकते हैं। यह घर मेरा है तो यहाँ पे जो घर है, वो क्या कहलाएगा? संज्ञा कहलाएगा। कौन सा घर? यह घर तो यह क्या है? विशेषण है। अब देखिए, वे संतरे, ये पुस्तकें, वह बालक, यह कमरा, उस लड़के। यहाँ पर वे, ये, वह, यह, उस, ये सब क्या कहलाएँगे? सार्वनामिक विशेषण कहलाएँगे या संकेतवाचक विशेषण कहलाएँगे। Okay students, thank you.